ओके जी, अब सीन कुछ ये है, आज का जो मेनली हमारा काम है, आज का हमारा काम है Express के ऊपर। अब Express चीज़ क्या है, थोड़ा सा मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाह रहा हूँ। Express चीज़ क्या है, सिंपल है, हमारे पास Express एक फ्रेमवर्क है, ठीक है। और ये फ्रेमवर्क किसका है, ये फ्रेमवर्क हमारे NodeJS का होता है। NodeJS क्या हमारा एक, एक तरह का कह लो कि रन टाइम है हमारी JavaScript का ही। अब उस रन टाइम के कोड को थोड़ा सा इजी करने के लिए जो है ना उन्होंने हमें Express को निकाल कर दिया है। अब आप लोगों को कल को मैं कल मैंने पूरा एक सर्वर बना कर दिखाया कि यार किस तरह से आप, आपको अगर जितने भी आपकी फाइल्स होंगी आपको सबके एक राउट बनाने पड़ेंगे, इफ कंडीशन आपको ऐड करनी पड़ेगी। देखो आपको पता चला वो बहुत बड़ा काम था हमारा। वही काम हमारा जो Express है दो तीन लाइन में करके दे देता है हमें पूरा। कह लो कि जो हमने दस बारह लाइन्स लिखी थी हर एक साइड के लिए सेपरेट राउट बनाए थे, अगर तीन फाइल तो तीन हमने सेपरेट राउट बनाए थे, वही काम यहाँ पे है कि दो लाइन्स में हमारा सारा का सारा काम हो जाना। ये हमारा Express कर रहा है हमारे लिए, ठीक है। फ्रेमवर्क्स का सिंपली काम ही ये है यार कि वो आपके काम को ईजी कर देगा। अब मैं आ रहा हूँ यहाँ पर और मैं आकर यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ इसकी ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन Express JS की। इसके ऊपर चलते हैं, यहाँ पर आकर Express JS और यहाँ पे आके ये लो, ये आपके लोगों की एक कमांड है, npm इंस्टॉल करो Express को, हाइफन हाइफन सेव कर लो। सेव से ये होता है कि यार ये आपकी इस यहाँ पे सेव भी हो जाएगी आपके पीसी में, ठीक है। मैं आकर क्या काम करूंगा, मैं अपना एक सेपरेट फोल्डर बनाऊंगा जिसका मैं नाम रखूंगा इसी बैकएंड के अंदर ही, बैकएंड वाले फोल्डर में आकर मैं अपना एक फोल्डर बनाऊंगा Express के नाम से, ठीक है, Express। इसको हम लोग क्या काम करते हैं, इसको जरा ओपन विद कोड करते हैं या सीएमडी करके कर लो। और मैंने अपना सीएमडी यहाँ पे आके ओपन आज क्यों किया है, बिकॉज मैंने यहाँ पे जो है ना कुछ अपनी चीजें जनरेट करनी है यहाँ पर। और आप लोगों को याद होगा कि npm install Express या कुछ npm install अगर बूटस्ट्रैप भी करते हैं वो हमारे पास ऐड हो जाती है हमारी पैकेज और जेसन वाली फाइल में जाकर, ऐसी है। बट यहाँ पर हमारे पास पैकेज और जेसन की कोई फाइल है ही नहीं, तो वहां पे जो हमारी रिएक्ट थी वो क्या काम कर रही थी, वो हमें खुद प्रॉपर पूरी जनरेट करके देती थी, बट यहाँ पे हमें खुद जनरेट करनी है। आप लोगों को एक बहुत ही मजे की चीज बता दूं, अगर आप लोगों के पास वो कमांड नहीं है ना npx create react app की, जो कि वैसे अब डेड हो चुकी है, हमारे पास अब वीट जैसे कि डिफरेंट चीजें हैं, लेकिन अगर आप लोगों के पास npx create react app नहीं है, आप लोग खुद मैनुअली पूरी रिएक्ट की वो ऐप क्रिएट कर सकते हो, वो जो 832 फोल्डर से आप खुद मैनुअली क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। किस तरह से देख लेते हैं, क्योंकि अब हमें जो है ना वो मैनुअली ही अपना पूरा एक सिस्टम पैकेज डॉट जेसन बनानी है, पैकेज माइनस लॉक डॉट जेसन बनानी है, वो सारा हमें मैनुअली काम करना है क्योंकि बैक एंड है, हमें कुछ बना कर नहीं देता, सारा काम खुद करना है। तो सबसे पहले आप लोग अगर बनाना चाहते हो अपनी वो एक पैकेज और जेसन की फाइल, ठीक है, उसके लिए आप लोग क्या काम करते हो, उसके लिए आप लोग आकर अपनी एक कमांड ऐड करते हो npm init के नाम से। Npm init का क्या मतलब होता है, npm का मतलब क्या है, नोड पैकेज मैनेजर। हमने ये चीज देखी अपने वहां पर फ्रंट वाली साइड पर ही। Npm init का मतलब ये कि यार आप अपने पैकेज मैनेजर को जो है ना इनिशियलाइज कर रहे हो यहाँ पे आके।
अगर आकर मैंने इसको एंटर किया ना, वो मुझसे पूछेगा कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स कि यार आपके पैकेज का नाम क्या होना चाहिए। मैं ऐसे कुछ को कुछ कुछ नहीं देना चाह रहा, मैं एंटर एंटर ऐसे कर रहा हूँ यार, जो जो वो देता जाए मैं इसको एंटर एंटर करता जाऊँ, ठीक है। जब ये सारा का सारा काम हो जाएगा वो मुझसे पूछेगा इज दिस ओके, मैं वो भी येस कर दूंगा, आप हाँ जी ओके है। तो जैसे ही ओके किया, आप देखो एक पैकेज और जेसन की फाइल क्रिएट हो जाएगी पीछे, हमारी वो फाइल क्रिएट हुई है, क्योंकि हमें पता है npm install bootstrap, npm install access, जो भी हम लोग काम करते हैं वो किसी काम के नहीं है अगर हमारे पास पैकेज और जेसन की फाइल नहीं है। भले नोड मॉड्यूल्स हैं हमारे पास, लेकिन अगर हमारे पास पैकेज और जेसन की फाइल नहीं है तो वो किसी हमारे पैकेज वो किसी काम के नहीं है। हमारी सबसे इंपॉर्टेंट फाइल यही फाइल होती है, वो हमने जनरेट कर ली है यहाँ पे आके, सही है। अगर आप लोग सीरियस करो और इसको जरा कोड स्पेस डॉट करो ताकि आपके, आपके वीएस कोड में जाकर ओपन हो जाए, आप लोग देख, देखोगे कि ये आपके पास वो पैकेज और जेसन की एक फाइल जनरेट हो गई है और ये बिल्कुल वही चीज होंगी जो हमने उसको आंसर्स की हैं, आंसर किए हैं। अब यहाँ पे आके मैं क्या काम कर सकता हूँ, यहाँ पे आके मैं जो भी चीजें न्यू इसमें इंस्टॉल करना चाह रहा हूँ मैं वो कर सकता हूँ, और इस चीज से क्या होगा, मेरी एक पैकेज माइनस लॉग डॉट जेसन की फाइल बन जाएगी और नोड मॉड्यूल्स बन के आ जाएंगे। जैसे कि मुझे यहाँ पे आके अब क्या चाहिए, मुझे चाहिए एक पहले तो Express, तो Express की जो हमने डॉक्यूमेंटेशन देखी है वहां से एक कमांड उठा सकते हैं, कंट्रोल सी करो, यहाँ पे आके इसको पेस्ट करते हैं, कंट्रोल we और एंटर कर देते हैं। तो ये क्या है, ये हमारा वो इंस्टॉल करेगा और यहाँ पे हमारी Express as an dependency install होके आ जाएगा हमारे पास, ऑब्वियसली अगर इंटरनेट है तो, ठीक है। तो ये हो गया, ये आप दोनों फाइल्स आ गई, लॉग की भी और नोड मॉड्यूल्स की भी, और ये हमारे पास Express भी आ चुके हैं। तो आपकी सबसे इंपॉर्टेंट जो एक चीज़ है वो आपकी यही पैकेज और जेसन की फाइल है। अगर आप लोगों को लगे कि यार आप लोग थोड़े से ज़्यादा मेहनती हो और आप लोग जो है ना वो एक npx create react app नहीं करना चाहते, खुद मैनुअली अपना क्रिएट ऐप, अपना रिएक्ट ऐप क्रिएट करना चाह रहे हो, आप लोग क्या काम करोगे, मैं अपना एक पहले आपको कर, दिखा रहा हूँ, एम के डी आर करते हुए ऐसे एक रैंडम कर रहा हूँ मैं, या टेस्ट, ठीक है, एक फोल्डर बनेगा टेस्ट के नाम से, ठीक है, सीडी करके टेस्ट में जाते हैं, ये आ गया सीडी टेस्ट में। आप लोग क्या काम करोगे, आप लोग वहां पे आके भी यही काम करोगे, npm init करोगे पहले तो आकर, और एक और चीज npm init minus y, इसके बारे में क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि यार आपने उसको y का फ्लैग दिया, मतलब कि जितने भी क्वेश्चन के आंसर मांगेगा सबको यस कर दो, ताकि आपको बार बार वो यस यस ओके ओके ना करना पड़े, क्योंकि आप लोग थोड़ा सा, हम लोग सारे आलसी हैं, हम लोग बस एंटर एंटर करने से बेहतर है कि ये काम कर लो, सब क्वेश्चन के आंसर वो बाय डिफॉल्ट यस ले लेगा, ठीक है। ये हो गया हमारा सारा टेस्ट में ये एक पैकेज और जेसन की फाइल आ चुकी है। अब यहाँ पे आके ये जो देखिए, ये मैं आपको बता रहा हूँ आपका कैसे रिएक्ट की ऐप क्रिएट होगी मैनुअली। आप लोग यहाँ पे आके क्या काम करते हो, आप लोग यहाँ पे आके इंस्टॉल करते हो npm install react react hyphen dom, ठीक है, ये कुछ चीजें आपकी होती हैं। और उसके बाद के बाद एक और चीज होती है स्लैश क्लाइंट्स की भी, react hyphen dom slash clients. आपको याद हो यही चीजें हमारे पास हमारी इंडेक्स और जेएस की फाइल में थी रिएक्ट में ही। अगर आप ये काम करते हो और इसको अगर आप आकर एंटर करते हो ना, तो वही आपकी सारी चीजें बन के आ जाएंगी, वही कुछ फोल्डर्स आपके पास बन के आएंगे 832 या जितने भी होंगे, और भी कुछ डिपेंडेंसी आएगा जो मैंने मिस कर दी हैं, लेकिन आपका बनेगा कुछ ऐसे ही। और वो मुझे एक तरह का एरर दे रहा है, I guess मुझे इस लास्ट वाला नहीं ऐड करना। रिएक्ट डॉम को अगर मैं ऐसे ही करूँ एंटर, और अब इधर जरा इसको दोबारा टेस्ट करते हैं कि करता है कि नहीं करता।
अच्छा पता है ये मुझे इसका जो इशू आ गया वैसे ये एरर नहीं आया, ये आ गया देखो। नोड मॉड्यूल्स आ गया हमारे पास यहाँ पे, उसमें रिएक्ट को भी लेकर आ गया और वो रिएक्ट डॉम को भी लेकर आ चुका है यहाँ पर। अब कुछ और भी इसकी डिपेंडेंसी है जो जो कि हम लोग इंस्टॉल करते हैं अपनी पूरी रिएक्ट की ऐप को क्रिएट करने के लिए, ठीक है। बट इससे हमारा काम बन जाएगा। बट मैं इसको बैकअप कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आके इसको डिलीट कर देते हैं। ओके जी, वो कह रहा है कि बिजी लॉग, ठीक है, ये बेसिकली मैंने ये ओपन की हुई है ना इधर, इससे वो उसको डिलीट नहीं कर पा रहा। रिट्राई इसको करते हैं, डिलीट हो गया। तो समझ आ गई मैनुअल किस तरह से हमने बनाना है। और हमारे पास एक पैकेज और जेसन की फाइल है जिसमें हमारे पास वो Express पड़ा हुआ है। बट अब आकर जो है ना मैं अपना एक और भी यहाँ पे आके पैकेज को इंस्टॉल करने वाला हूँ, वो है हमारे पास हमारा नोडमॉन। और ये हमारा काम इतना आसान करेगा कि यार बार बार जो हम लोग अपने अपने, अपने सर्वर को रिस्टार्ट कर रहे हैं, अब हमें सिर्फ कंट्रोल एस करना है, ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो जाएगा सारा चेंज हमारा, ठीक है। बस उसको हमें कंट्रोल एस करना है। तो करेंगे npm install करो, माइनस डी करो, माइनस डी अब क्या होता है, माइनस डी होता है हमारे पास एज इन डेव डिपेंडेंसी। आप लोग डायरेक्ट नहीं करोगे npm install nodemon, ये डायरेक्ट किसी ने भी नहीं करना, क्योंकि नोडमॉन हमारे पास एक ऐसा पैकेज है जो कि सिर्फ और सिर्फ आपका डेवलपमेंट पैकेज होता है। डेवलपमेंट डिपेंडेंसी मतलब कि आप सिर्फ और सिर्फ उसको यहाँ पे जब आप कोड कर रहे हो ना उस टाइम पे यूज करते हो। प्रोडक्शन टाइम पर जब लाइक आप उसको डिप्लॉय कर रहे हो उस टाइम पे आप इसको यूज नहीं करते हो। अगर आपने इसको npm install nodemon ऐसे ही कर दिया तो वो वहां पर भी आकर भी इंस्टॉल हो जाएगा आपका, जो कि मसला बन सकता है। तो हमेशा ये सिर्फ एज इन डेव डिपेंडेंसी। तो फिर आप लोग आकर क्या काम करोगे, npm install minus d nodemon, मतलब एज इन डेव डिपेंडेंसी आएगा। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो as in dev dependency add भी हो जाएगा। एंटर करो और ये हमारा ऐड हो रहा है, इंस्टॉल कर रहा है हमारा ये, और ये हो जाएगा अभी। वैसे इसका भी काफी ज्यादा साइज का बड़ा पैकेज है, ये लो आ गया, ठीक है। नोडमॉन इसकी वर्जन जो है वो हमारे पास ये चल रही है, बेस्ट हो गया। अब अगली बात के ऊपर आ जाते हैं, सीएलएस करते हैं। और अब मैं आकर क्या काम करता हूँ, अब जरा अपना सर्वर तैयार करते हैं, लेकिन इस बार होगा हमारा सर्वर Express के थ्रू, ठीक है। वैसे नोडमॉन में आप लोगों को अभी कुछ एरर आएगा, बताऊंगा एरर क्या, दिखाई देखेंगे अभी एरर क्या आएगा। ऐप डॉट जेएस में अपनी एक फाइल बना रहा हूँ, app dot JS server dot JS वो आपकी मर्जी है। मैं इस बार आकर ऐप डॉट जेएस की एक फाइल बना रहा हूँ। और अब आप लोग ये चीज ध्यान में रखोगे कि वो आप जो काम पहले कर रहे थे const HTTP is equal to require HTTP, वो करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि hypertext transfer protocol Express के अंदर पहले से है। आप लोगों को वो सेपरेट उसको इनिशियलाइज करने की जरूरत नहीं है। आप लोगों को क्या इनिशियलाइज करना है, सिर्फ Express को इनिशियलाइज करना है इस पर आकर। कैसे, वैसे ही इंपोर्ट करो पहले Express को, उसके बाद उसको रेंडर कॉन्फ़िगर करो। कैसे, मैं करूंगा const express is equal to आप करोगे रिक्वायर Express, ये हो चुका है। अच्छा ये जो है ना मैंने अपनी एक एक्सटेंशन इंस्टॉल की हुई है इंपोर्ट इंपोर्ट कॉस्ट के नाम से, एक एक्सटेंशन जो भी मुझे बताती है कि जो भी मैं अपना पैकेज यूज कर रहा हूँ ना उसकी साइजिंग क्या है, वो मुझे बता रही होती है कैलकुलेट करके, ठीक है। अच्छा अब सीन कुछ ये है Express, और उसके बाद जब आपने इसको इनिशियलाइज ऊपर इंपोर्ट किया है, अब आपको ये कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। पहली बात ये है क्योंकि आपका Express जो होता है ना उसके थ्रू आपकी एक ऐप कॉन्फ़िगर हो रही होती है, आपका सर्वर कॉन्फ़िगर हो रहा होता है। आप लोग कहते हो कॉन्स्ट ऐप या आपके वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता है, is equals to आपका ऊपर वाला Express जो आपका वेरिएबल था Express और कुछ ये, मतलब एज एन उसको एक फंक्शन कॉन्फ़िगर कॉन्फ़िगर कर रहे हो आप लोग। सही हो गया। कुछ लोगों की कन्वेंशन ये होती है, कुछ लोगों की कन्वेंशन होती है कि डायरेक्ट एक ही लाइन में आकर इसको ऐप बना देते हैं और फिर इसी को आगे जाकर वो कॉन्फ़िगर कर देते हैं। ऐसे बातें दोनों एक ही हैं, ठीक है। उस, उसको एज एन फंक्शन कॉल करवा रहे हैं। मेरी कन्वेंशन ये है कि मैं एक सेपरेट फाइल बनाता हूँ, उसकी सेपरेट अपना वेरिएबल बनाता हूँ और उसमें आकर उसको रेंडर कर रहा होता हूँ। इसको हम लोग क्या करने, काम करेंगे, Express कर देंगे। नेमिंग कन्वेंशन के ऊपर है। अब प्योर NodeJS और Express, इन सब में एक, इन दोनों में एक चीज कॉमन है कि सर्वर लिसन जरूर करेगा। वहां पे लिसन हो रहा था, यहाँ पर भी लिसन होगा। वहां पे लिसन क्या हो रहा था, हम हमारा सर्वर वाला वेरिएबल सर्वर डॉट लिसन, यहाँ पे लिसन होगा हमारी ये वाली ऐप, क्योंकि अब यहाँ पे हमारा ऐसे कोई वेरिएबल नहीं है सर्वर वाला, की ऐप ही सारा हमारा काम कर रही है। मैं करूंगा यहाँ पे कि सिंपल ऐप डॉट लिसन करो और हमें पता क्या क्या एक तरह का कॉल बैक हमें रिटर्न कर करवा रहा था, एक पोर्ट उसको देते हैं, मैं देता हूँ उसको पांच हजार का, या आपकी मर्जी है। कॉमा करके इसको एक सेपरेट मैसेज देते हैं कि यार हमारा सर्वर ठीक ठाक चल रहा है कि नहीं चल रहा है। मैं इसको आकर करूंगा एक console dot log, console dot log करो इस चीज को आकर, और मैं इसको आकर एक स्टैटिक टेक्स्ट देता हूँ, server is listening on port और 5000, ठीक है। तो जब आप लोग ये बना लोगे तो अब मैं जरा टेस्ट करता हूँ कि मेरा सर्वर ठीक ठाक चल रहा है कि नहीं। तो अब मैं आकर नोड करके सर्वर नहीं चलाऊंगा अपना, नोड नहीं, सर होगा नोड मॉन, नोड मॉन इस तरह इसके। तो अगर नोड मॉन करके ऐप डॉट जेएस करते हैं और एंटर करते हैं, कुछ डिवाइस आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जिनकी डिवाइस में ये, ये कमांड काम कर जाए, मे बी मेरे पास भी काम कर जाए, मैं टेस्ट करता हूँ, लेकिन मेरे पास होपफुली काम नहीं करेगी। नोड मॉन ऐप डॉट जेएस किया, एंटर किया, अगर हमने इस चीज को आकर काम नहीं किया उसने मेरा, आप लोगों का ये एरर आएगा, ठीक है। अब एरर क्या, आप लोगों के क्या क्या एरर आ सकते हैं इसमें, तो एरर सुन लो। Nodemon is not recognised as internal और एक्सटर्नल कमांड, एक एरर ये आ सकता है। एक एरर आप लोगों का आ सकता है ये कि यार उस चीज को can not be loaded, P S one can not be loaded because running script is disabled on this system. अब ये एरर किस चीज का होता है, आपका ये एरर होता है यार कि आपका जो नोडमॉन है, हम, हमने एक third party, third party package है, ठीक है। तो थर्ड पार्टी पैकेज को हमेशा आपकी जो डिवाइस है ना वो ऐसे एक्सेप्ट नहीं करती है। वो ये सोचते हैं कि नहीं यार ये कोई हैकर हो सकता है जो हमारी इस डिवाइस में आकर कोई स्क्रिप्ट ऐड कर रहा है। ये देखो ना, वो स्क्रिप्ट का हमें मैसेज दे रही है, ठीक है, उसने वो डिसेबल किया हुआ इस सिस्टम पर आकर। एक तरीका इसका यह है कि यार आप अपनी स्क्रिप्ट को इनेबल कर दो, इनेबल कर दो उसको, लेकिन थोड़ा सा वो सेफ साइड से हम लोग फिर दूर चले जाएंगे कि बाय एनी चांस अगर कोई हैकर आ जाता है वहां पर हमारे पास तो वो तो इनेबल है, मसला बन सकता है वैसे, लेकिन वो चीज पॉसिबल है। आप लोग क्या काम करते हो, अपनी सेट, एक कमांड होती है सेट एग्जीक्यूशन पॉलिसी, उसको अनरिस्ट्रिक्टेड कर देते हो। बाय डिफॉल्ट वो रिस्ट्रिक्टेड होती है, आप उसको अनरिस्ट्रिक्टेड, अनरिस्ट्रिक्टेड कर देते हो, वो फिर आपकी सारी चीजों को एक्सेप्ट कर रहा होता है। वो एक अच्छा तरीका नहीं, लेकिन वो पॉसिबल वे है। एक इसका पॉसिबल वे ये है कि आप अपने नोडमॉन को ग्लोबली इंस्टॉल कर लो, npm install minus g, minus g का मतलब ग्लोबली इंस्टॉल हो गया, मतलब आपकी पूरी डिवाइस में जहां पर भी मर्जी आप नोडमॉन को आप यूज कर सकते हो, कुछ इस तरह से, सही है। एंटर, और होपफुली मेरे पास ये अभी भी काम नहीं करेगा।
ये नोड
कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। आपको, आप लोगों को याद होगा मैंने कभी किसी दौर में आप लोगों को इन्वायरमेंट वेरिएबल्स का बताया था। इन्वायरमेंट वेरिएबल्स, इन्वायरमेंट वेरिएबल्स हमने देखे हैं यार कि आप लोग जब अपना विंडोज में जाते हो, यहाँ पे आके आप सर्च करते हो इन्वायरमेंट वेरिएबल्स अपने, तो आप लोग जो भी चीज़, जो भी अपना न्यू सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हो ना, आपको उसका पाथ जो है वो यहाँ पे आके ऐड करना पड़ता है हमेशा। अब यहाँ पे देखो मेरा इसका पाथ क्या बना मेरे नोडमॉन का भला, ये है यूजर्स के अंदर Haris Ali app data roaming npm और नोड्स, उसमें एक ये चीज पड़ी है। मुझे इसको जहाँ इसका पाथ ऐड करना पड़ेगा यहाँ पे आके। आ, पहले इधर जाके अपने पीसी में चलते हैं, सी ड्राइव के अंदर कहाँ पे है, आ, सी के अंदर यूजर्स पड़े हैं, यूजर्स और Haris Ali app data roaming, Haris Ali app data. अच्छा यहाँ पे एक देखो ये भी मसला आ जाता है कि ऐप डेटा बाय बाज़ औक़ात यहाँ पे एग्जिस्ट भी नहीं कर रहा होता, वो क्रिएट भी नहीं, क्रिएट नहीं हुआ हमारे पास यहाँ पे आके, ये भी इशू आ जाता है। ठीक है, अगर मैं आकर इसको देखता हूँ मेरा डॉट कॉन्फिग में नहीं होगा, यहाँ पे भी ऐसे यहाँ पे वो I guess नहीं हुआ क्रिएट। ठीक है, बिल्कुल क्रिएट नहीं हुआ। एक इसका वैसे तरीका ये कि इसका पाथ ऐड कर दो, लेकिन इसका जो है ना कह लो कि एक सबसे अच्छा तरीका जो काम करता ही करता है, सिंपल इसका ये है कि आप आओ अपनी पैकेज और जेसन की फाइल में और यहाँ पे आके आप इसमें चेंजिंग करो। आप लोगों की पैकेज और जेसन की फाइल जो है ना, हमें पता है ये मेन फाइल है। आप लोग यहाँ पे आओ, स्क्रिप्ट अपनी न्यू ऐड कर दो, और यहाँ पे आप लोगों के एक developer के पास पूरी ये एक्सेस होती है, वो अपनी खुद की कमांड्स ऐड कर सकता है। मतलब इसका क्या है, मैं पहले अपना सर्वर स्टार्ट करता था, नोड करके आगे अपनी कमांड का नाम, मैं अपनी कमांड, मैं अपनी कमांड यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ npm start, जैसे रिएक्ट स्टार्ट हो सकता है। अगर मैं npm start करूंगा फिर मेरा बैकएंड का सर्वर, सर्वर भी वैसे स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं अपनी इस फाइल में अपनी वो खुद की कस्टम मैनुअल कमांड्स ऐड कर सकता हूँ, वो हम लोग कर सकते हैं यहाँ पे आके। कैसे करेंगे, आप लोग यहाँ पर कॉमा करो स्क्रिप्ट्स में, हम लोग अपनी स्क्रिप्ट ऐड करें यहाँ पे आके। यहाँ पे आके अगर आप करते हो इस चीज को स्टार्ट, एक स्टार्ट की चीज आप देते, आप देते हो कि आपने अपने इस, इस चीज को स्टार्ट कैसे करना है, ये करो। उसके बाद आप कर, कर, बोलते हो उसको कि नोडमॉन से स्टार्ट करो और आगे अपनी उस फाइल का नाम जिसको आपने स्टार्ट करना है, मींस आपका मेन सर्वर वाली फाइल, हमारी फाइल का नाम क्या है एग्जैक्टली ऐप डॉट जेएस, कुछ ये कर दिया हमने यहाँ पे आके। तो बस हमारी एक कमांड बन के आ चुकी है यहाँ पर, सही हो गया। तो अब ये स्टार्ट हमने यहाँ पे आके ऐड की है। तो अब अगर आकर मैं npm start कर देता हूँ ना, एंटर कर देते हैं, तो ये मेरा सर्वर स्टार्ट हो जाएगा। ये सर्वर मेरा सर्वर स्टार्ट हो गया, सही हो गया। ये एक तरीका काम करेगा ही करेगा, और ये कोई गलत भी नहीं है हमारा, हमने खुद अपनी कमांड ऐड कर दी है, हमारा सारे, हमारा, हमारे पास सारा कंट्रोल है। अगर आपको यूट्यूब वीडियो देखते हो, वहां पर उन्होंने npm run dev के थ्रू इसको स्टार्ट किया होता है, npm run dev। उसमें क्या होता है, उसमें क्या होता है कि आप एक ही कमांड ऐड करते हो डेव की, मतलब एज एन डेव डिपेंडेंसी आप इसको स्टार्ट करोगे। आप उसमें क्या करते हो, वापस यही नोडमॉन करके ऐप डॉट जेएस। अब सीन कुछ है कि मैं अपना npm run dev की कमांड ऐड करूंगा, npm run और dev, फिर भी मैं अपने सर्वर को स्टार्ट कर सकता हूँ, बैकएंड के सर्वर को, फिर भी स्टार्ट हो गया, सही है। आप अपनी स्क्रिप्ट्स को ऐड कर सकते हो यहाँ पे आके। तो मैं यहाँ पे आके अपना इस डेव वाले को हटाऊंगा और हमारा फ्रंट एंड हमारा और हमारा बैक एंड दोनों एक ही कमांड से अब चल रहे हैं, npm start, front end React और बैक एंड ये ओके हो गया ना।
एनपीएम स्टार्ट करो। तो एक और एक और चीज़ कि जब कभी भी आप लोग अपनी पैकेज और जेसन में कोई भी चेंजिंग करते हो, आप अपने सर्वर को रिस्टार्ट ज़रूर करो, क्योंकि आपने अपने पूरे रूट को चेंज कर लिया है। सर्वर रिस्टार्ट आपका होगा, बाकी फाइल्स में आप चेंज करके नहीं करते हो। सही हो गया, यहाँ तक सबको क्लियर है। Express की बेस अभी हम हमारी चल रही है, Express के बेसिक्स। अब Express हमने यूज क्या क्या करना है, इसमें हमारे पास प्रॉपर कह लो कि मेथड्स आने वाले हैं, जो हमने कल थोड़ा सा देखा था, get, post, patch, put, delete. कल मैं आपको थोड़ा सा बताया था। अब यहाँ पे हम लोग कुछ वैसे ही काम करेंगे। हम लोग यहाँ पे आके यूज क्या क्या करने वाले हैं, ऐप डॉट करेंगे, गेट रिक्वेस्ट लग सकती है हमारी, ऐप डॉट पोस्ट रिक्वेस्ट लगेगी हमारी, ऐप डॉट पुट होती है, ऐप डॉट डिलीट होती है कमांड हमारे पास, ऐप डॉट यूज होता है, ऐप डॉट लिसन तो हमने देख ही लिया, लिसन भी होता है, सही है। और इसमें क्या होता है, ऐप डॉट ऑल भी होता है, एक पैच होता है, एक ऐप डॉट ऑल हो गया और एक, एक ऐप डॉट पैच होता है इनिशियली, ठीक है। मतलब इतना कि आप इन सब कमांड्स को आप ठीक से यूज कर लेते हो ना, आपका 70-80% Express हो जाता है इन सब कमांड्स को, कमांड्स को अगर आप लोग यूज कर लेते हो, ठीक है। तो अब देखते हैं कि एक एक करके कि यार इन सबको हमें यूज किस तरह से करना है। आज जरा देख लेते हैं कैसे यूज करना है। सबसे पहले तो ऐप डॉट एक गेट रिक्वेस्ट मारनी है हम लोगों ने, सही है। अब मैं जो है ना साइड बाय साइड जो है ना अपना कल वाला जो मैंने पहले कोड किया हुआ है प्योर कस्टम सर्वर वाला, वो साइड बाय साइड खोल के रखूंगा ताकि आप लोगों को मैं रिसेम्बलेंस दिखा सकूं कि यार फर्क क्या है दोनों में। बैकएंड के ऊपर आते हैं और कस्टम सर्वर के ऊपर आते हैं और जरा इसको भी जो है ना बैकएंड वाले को ओपन करते हैं और जरा इसको ओपन विद कोड कर लेते हैं। इसको हमने कर दिया आकर ओपन विद कोड। तो अब आप लोग रिसेम्बलेंस देखोगे कि यार काम किस तरह से हो रहा है हमारा ऐप डॉट जेएस खोलो। अब देखो ये हमारा पूरा काम हो रहा था डिफरेंट राउट्स का। हमने क्या काम किया था, यहाँ पे आके रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स उससे, उससे पूछ रहे हैं, एक रिक्वेस्ट आएगी उसका रिस्पॉन्स वो जनरेट करके देगा। Express में आओ, वो Express में किस तरह से होगा, नीचे आ जाओ। आप लोग करोगे लिसन से पहले आप लोग करते हो ऐप डॉट एक गेट रिक्वेस्ट मारते हो, सिंपल एक गेट रिक्वेस्ट मारोगे। और गेट रिक्वेस्ट आप मारते कहाँ पे हो, आपको वो अपना यूआरएल उसको देना है, मींस ये वाला यूआरएल जो हमने यहाँ पे आके दिया है, URL is equal to slash is equal to slash style dot CSS index dot JS जो भी है, वो यहाँ पे आके उसको वही पाते हैं। तो मैं कहता हूँ कि यूजर जैसे ही जाता है मेरे स्लैश के ऊपर, तो, तो आपने क्या काम करना है, अच्छा ये याद रखो, ये जो है एक तरह का कॉल बैक रिटर्न होगा। हमें बात, हमने बात की रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स एक तरह का कॉल बैक है ना, एक ये बेसिकली इस पे एक रिक्वेस्ट जाएगी और सेकंड इसका पैरामीटर है, इससे इसका सेकंड आर्गुमेंट है रिक्वेस्ट कॉमा रिस्पॉन्स, सही है। और ये मैं आकर कुछ ये कर दूंगा सिंपल, ये जो चीज है यहाँ पे आकर मैं करूंगा रेस डॉट सेंड। अब यहाँ पहले रेस डॉट एंड होता था, अब ये रेस डॉट सेंड है। अगर इसमें आकर सिंपल मैं एक मैसेज देता हूँ इसको, हे Express, हे Express This is our home page for example, और सेव करो, बार बार अपने सर्वर को रिस्टार्ट करने की जरूरत नहीं है। अब आप में से कोई भी अगर जाता है लोकल होस्ट कॉलन 5000 के ऊपर, खाली स्लैश के ऊपर, आप लोगों को ये मैसेज मिल जाएगा। किस तरह से आप लोग यहाँ पे आओ अपने ब्राउजर में और आप लोग लिखते हो लोकल होस्ट कॉलन 5000 और एंटर, और मैंने लोकल होस्ट में ये, अ, यहाँ पे कॉलन नहीं लिखा, पीछे चलो यार, मैं लिखूंगा यहाँ पे आके हमारा लोकल होस्ट कॉलन 5000 और एंटर। तो चेक कर लो, hey Express this is our home page हमारे पास आ रहा है। और यही काम हमने पहले कितना खप के किया था NodeJS के through. If URL is equal to ये है तो रेस डॉट करो, वो डिफरेंट चीजें, पंगे बहुत ज्यादा हैं। मेरी हमेशा आदत है पहले मुश्किल काम करता हूँ फिर आसान काम करवाता हूँ। ये वही सिस्टम हो गया, सही हो गया। सिंपल इतने से काम से हमारा वो सारा एक प्रॉपर राउट बन के आ रहा है, सही हो गया। ओके जी, अब सीन कुछ ये है हमारा, एक हमने अपना राउट बना लिया यहाँ पे आके, बट जो हमने पहले काम किया है मुझे यहाँ पे आके प्रॉपर वही काम करना है। क्या मुझे अपने फ्रंट एंड को बैक एंड के साथ रेंडर करना है? मेन मुद्दा तो हमारा वही है ना कि फ्रंट एंड को बैक एंड के साथ हमें रेंडर करना है, लेकिन अब हमारे पास वो if, if else लगाने की जरूरत नहीं है, हमारे पास अब ये चीज आ चुकी है। अच्छा जी, अब सीन कुछ ये है, रिक्वेस्ट जा रही है इसके ऊपर, मैं कुछ और अपने राउट ऐड करता हूँ। मैं बोलता हूँ यार एक ऐप डॉट गेट करो, इस बार आके स्लैश अबाउट के ऊपर, जैसा वो URL is equal to slash about होता है वही है। और क्या होगा, request comma response res dot send करो इस चीज को, और about page, here's your about page, here's our about page, कुछ इस तरह से सेव कर रहा हूँ, रीस्टार्ट खुद ही ऑटोमेटिकली हो रहा है वो। अगर अब आकर हम लोग करते हैं स्लैश करके अबाउट के ऊपर, तो बिल्कुल here's, here's our about page भी आ रहा है, सब कुछ ठीक ठाक वर्किंग कर रहा है हमारे पास यहाँ पे आके, सही हो गया, ठीक है, यहाँ तक हमें कोई मसला नहीं है। अब वो एक जो था एल्स का, एल्स वाला कि यार अगर ऊपर में से कोई भी राउट मैच नहीं करता फिर क्या होना चाहिए, उसके लिए हमारे पास है ये ऐप डॉट ऑल का। ऐप डॉट ऑल का उसके लिए मेथड है कि यार अगर ऊपर से कोई भी राउट हमारा मैच नहीं कर रहा तो ऑल में चला जाएगा सिंपल। कैसे हम लोग करेंगे, ऐप डॉट सिंपल ऑल करो, और ये, ये ना रिक्वेस्ट भेजेगा कहां पर, स्टैटिक के ऊपर हमारा, हमें पता है स्टैटिक का मतलब है तो ऑल सारे के सारे, सही है। पहला पैरामीटर, उसके बाद सेकंड होगा इसका रिक्वेस्ट कॉमा रिस्पॉन्स कुछ इस तरह से, और यहाँ पे आके मैं इसको बोलता हूँ इस बार रेस डॉट सेंड करो, क्या resource not found, simple resource not found, या फिर मैं इसको एक एच वन में ऐड कर देता हूँ, एच वन में आकर एक ऐड करते हैं ताकि थोड़ा सा मुझे ये बेहतर दिखे, कुछ इस तरह से सेव किया, डन है। तो अगर वो अबाउट के ऊपर गया, चल रहा है हमारा, होम के ऊपर गया, अगर हम वो फिर भी चल रहा है हमारा, सब कुछ ठीक ठाक वर्किंग कर रहा है, डैश रैंडम उस पर रिसोर्स नॉट फाउंड आ रहा है, ये चेक कर लो, हमारा प्रॉपर, प्रॉपर वर्किंग कर रहा है, हर एक चीज हमारी प्रॉपर वर्किंग कर रही है, डन हो गया। यहाँ तक आकर कोई मसला बेस्ट है। अब सीन कुछ ये है कि हमें काम करना है, पूरी की पूरी फाइल्स को रीड करना है। तो मैं अब क्या काम करूंगा, मैं अब यहां पर आकर ये काम करने वाला हूं, अपनी कोई एक टेम्पलेट पकड़ते हैं, टेम्पलेट 4 I guess, जो हमारी proper front end back end जिसमें दोनों चीजें थी, सॉरी, जो रिस्पॉन्सिव थी, या टेम्पलेट 3 को अगर मैं देखूं वो कौन सी टेम्पलेट है, मैं उसको ओपन कर रहा हूँ यहाँ पे आके। ये बना, ये जो है ना, ये भी जो टेम्पलेट है, इसको ये रिक्वेस्ट भेजेगी बैकएंड के ऊपर और उसका रिस्पॉन्स आएगा। कंट्रोल सी करो इस चीज को, बैकएंड के अंदर चलते हैं और इसको हम लोग Express के अंदर सेव करते हैं और यहाँ पे हम लोग इसको पेस्ट कर देते हैं। ओके हो गया। अब इधर आ जाओ और इसका जो मैं नाम रखूंगा ना, वो मैं इसका नाम आकर चेंज करूंगा। एक कॉमन कन्वेंशन होती है, हम लोग उसका नाम पब्लिक रख देते हैं, ठीक है, कि जब कभी भी आप अपने किसी स्टैटिक टेक्स्ट को वहां से कोई रिक्वेस्ट भेजना चाह रहे हो, अपने बैकएंड को बैक, आप अपने बैकएंड के थ्रू कोई स्टैटिक टेक्स्ट रेंडर करना चाह रहे हो, अब उसको पब्लिक फोल्डर में रख देते हो। तो हमने वही काम कर दिया, पब्लिक के अंदर हमारे पास ये सारी सारी चीजें आ चुकी हैं। अब आप लोग यहाँ पे आके क्या काम करोगे, आप लोगों को याद होगा कि शायद पहली या दूसरी क्लास में NodeJS की हम लोगों ने अपने कुछ मॉड्यूल देखे थे, उसमें एक मॉड्यूल था पाथ का, पाथ का मॉड्यूल था उसमें, और मैंने आपको बताया था कि पाथ के मॉड्यूल में क्या सिस्टम है, आप लोग पाथ डॉट रिजॉल्व कर सकते हो, पाथ डॉट ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइनिंग के लिए वो यूज होगा आप यहाँ पे आके, सही है। अब हम लोग किस तरह से यूज करेंगे आकर उसको देखने वाले हैं। मैं आऊंगा यहाँ पर और मैं यहाँ पे खैर इस चीज को भी यूज करूंगा, ऐप डॉट यूज को। ये पता है कि ये हमारे पास एक तरह का क्या लो मिडल वेयर होता है। थोड़ा सा इसको मैं आइडिया देना भी, लेकिन मिडल वेयर पर आगे पूरी क्लास है मेरे पास, देखेंगे आगे थोड़ा सा भी जनरल सा आइडिया। मिडल वेयर होता क्या, मिडल वेयर सिंपल आपके पास ये चीज है, किसी भी दो चीजों को कनेक्ट कर सकता है आपस में। क्या है, दो दो लोगों को दो चीजों को आपस में कनेक्ट कर सकता है। किस तरह से, आपका डेटा डेटाबेस को आपके बैकएंड के साथ, आपके, आपका जो बैकएंड है उसको आपके फ्रंट एंड के साथ, या फिर आपके बैकएंड की ही डिफरेंट फाइल्स को एक, एक, एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर सकता है। ये है आपका सिंपल मिडल वेयर। अब सीन कुछ ये है, आप इसको यूज किस तरह से करते हो आकर, आप इसको यूज करते हो सिंपल ऐप डॉट यूज करके, और ये एक तरह का मेथड है, कुछ ऐसे कॉल करोगे और इसमें आप क्या काम करोगे, इसको में जो आपका एक ऊपर वेरिएबल था Express वाला, आप वो दोगे Express और डॉट करके आप देखो तो इसमें हमारे पास डिफरेंट मेथड्स हैं। आप करोगे Express डॉट स्टैटिक, सही। इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि यार ये एक फंक्शन है जो हमसे हमारी उस स्टैटिक फाइल का, लाइक उस स्टैटिक फ्रंट एंड का पाथ मांग रहा है जो हमने रेंडर करना है अपने इस बैकएंड के थ्रू। तो हमारा पाथ प्रॉपर क्या बन रहा है, एक स्ट्रिंग के अंदर मैं बोलूंगा डॉट स्लैश पब्लिक फोल्डर पूरा, ऐसे ही है ना। तो बस ये इतना काम था इसका। इससे अब क्या काम किया, उस स्टैटिक पाथ को मेरे सर्वर के साथ लिंक कर दिया हुआ है। मेरे पास वो पूरा का पूरा बैक ना फ्रंट एंड जो है ना वो सारा आ चुका है, क्योंकि वो पब्लिक फोल्डर के अंदर ही पड़ा है ना। अब इसके में जिन, जितनी जितनी भी इमेजेस पड़ी हैं, जितनी सीएसएस पड़ी है, जितनी एचटीएमएल की फाइल्स पड़ी, जितनी जेएस की फाइल्स है, वो सारी अंडर हो गई हैं इसमें। मुझे बार बार वो सेपरेट नहीं करना पड़ेगा। ऐप डॉट ना क्या कहते हैं, इफ रिक्वेस्ट और यूआरएल जेएस का है, सीएसएस का है या इमेज का है, वो अब मुझे नहीं करना। सिर्फ इस एक लाइन के थ्रू मैंने वो पूरा का पूरा फोल्डर ही टारगेट कर लिया हुआ है यहाँ पर आकर।
सर ये सिर्फ स्टैटिक ही हो सकता है।
स्टैटिक। अब देखो आगे जाकर मैं आज की क्लास में एंड पर आपको बताऊंगा एक इसका मुद्दा मेन क्या है रिएक्ट के साथ रहकर, बट फिलहाल हमने अपना पूरा पब्लिक फोल्डर वाला एक्सेस कर लिया हुआ है, सही है। अब आखिर मैं क्या काम कर रहा हूँ, इस पूरी चीज को खत्म कर दूंगा, क्योंकि एक तो एक सिंपल सा टेक्स्ट था। मैं अगर यहाँ पे आके क्या काम करूंगा, मैं लिखूंगा रेस्ट डॉट सेंड फाइल, भाई इस बार करूंगा मैं रेस्ट डॉट सेंड फाइल, और मैं अपनी फाइल कौन सी इसको सेंड करूंगा, वो हमने यहाँ पे आके उसको देनी है। बल्कि इससे मैं इससे भी पहले मैं करूंगा रेस्ट डॉट स्टेटस भी इसको देते हैं। रेस्ट डॉट स्टेटस का होगा 200 का डॉट सेंड फाइल।
दो सौ डॉट सेंड फ़ाइल और ये क्या है? सेंड फ़ाइल हमसे दो पैरामीटर ले, ले रहा होता है। अगर आप लोगों को याद होगा पर इससे पहले मुझे ये काम करना पड़ेगा मुझे अपने पाथ के मेथड को ऊपर इंपोर्ट करना पड़ेगा पाथ का जो पैकेज था। कम मैं करूँगा कॉन्स्ट करके मेरा पाथ इज इक्वल टू आप लोग रिक्वायर कर लो मेरे उसी पाथ को पाथ रिक्वायर हो गया तो आप लोगों को याद होगा मैंने पाथ डॉट रिजॉल्व करके कुछ अपना पाथ रिजॉल्व सेट किया था। मैं यहाँ पे क्या वही काम करने वाला हूँ। सेंड सेंड फ़ाइल में मैं फ़ाइल कौन सी सेंड करूँगा? मैं करूँगा पाथ डॉट रिजॉल्व कर लेना और क्या आपने रिजॉल्व करना है? अगर आप लोगों को याद होगा तो रिजॉल्व रिजॉल्व वाला हमसे दो पैरामीटर ले रहा होता था। Underscore underscore directory name comma करके हमारी उस एग्जैक्ट फ़ाइल का नाम। तो मैं वही दूँगा इसको underscore underscore dir name comma करके हमने अपनी जिस फ़ाइल को यहाँ पे रेंडर करना है। मुझे किसको करना है? मैं बोलूँगा यार डॉट स्लैश पब्लिक के अंदर स्लैश करके इंडेक्स डॉट एचटीएमएल क्या ये ठीक है? सही हो गया। तो अब मैं उसको बोला कि यार आपने ये पाथ रिजॉल्व करना है डायरेक्टरी नेम ये है और आपने उसको ये इस फ़ाइल को मेरी एक्सेस करना है सेंड फ़ाइल आपने ये कर देनी है। अब एक्सपेक्ट ये कर रहा हूँ मैं यार कि लोकल उसको फाइव थाउज़ेंड के ऊपर अगर यूज़र जाता है ना तो भाई उसको मेरा वो पूरा का पूरा मिल जाना चाहिए जो मेरी इस फ़ाइल में पड़ा हुआ है। और मुझे कोई सेपरेट सीएसएस को ऐड करने की ज़रूरत नहीं है लाइक उसका पाथ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे हमें रिक्वेस्ट की ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिकली क्या है हमारा फ्रंट एंड रिक्वेस्ट जो भेज रहा है अगर अब यहाँ पे आकर कंसोल वाला करके दिखाऊँ, इसी पर रिक्वेस्ट जा रही है हमारी यूज़र सर्वर को हिट किया अब यहाँ पे आओ जरा और इसको ये करते हैं और एंटर करते हैं यहाँ पे आके तो चेक कर लो। हमारा काम बन चुका है। लाइक क्या हुआ सिस्टम हमारे पास? हमारे पास लाइक जितनी भी उसकी सीएसएस थी वो अप्लाई हो चुकी है और जितनी भी लाइक उसकी एचएल थी वो सारी अप्लाई हो चुकी है। लेकिन अब आप लोग ये भी चीज़ एक नोटिस करो यार, मुझे दो मिनट दें। आप लोग ये चीज़ नोटिस करो, अब मुझे समझ आ गई यार कि इमेज मेरी यहाँ पर भी नहीं आ रही है। मतलब इसका ये कि नोड जिसकी वज़न का ही मसला है। जो नोड में भी मेरे पहले प्योर नोड जिसमें भी वो इमेज मेरी नहीं आ रही, वो मेरी वज़न का ही इशू है यहाँ पे आके। क्योंकि यहाँ पे जो मेरा Express है ना, मेरा जो Express है वो ऑटोमेटिकली इस, इस पूरे फोल्डर में जितनी भी फ़ाइल है वो सबको ऑटोमेटिकली एक्सेस कर लेता है। लेकिन यहाँ पे वो एक्सेस नहीं कर पा रहा। क्यों नहीं कर पा रहा? अगर मैं यहाँ पे इसको इंस्पेक्ट करता हूँ और हम लोग इसका अगर चेक करें, आप तो देखो इसकी इसके ऊपर मेरी सीएसएस अप्लाई कर दी है इसके ऊपर। नेटवर्क के ऊपर आओ, एक बार इसको रिलोड कर लो। ये देखो लोकल तीन ये सारा आ रहा है मेरे पास, बीजी और जेपीजी आ रही है हमारे पास यहाँ पे आके हर एक चीज प्रॉपर वर्किंग कर रही है। ये देख लो, सही है। प्रीव्यू में इसका हमारे पास ये सारा का सारा एचटीएमएल आ रही है जो भी हमने लिखी हुई है। रिस्पॉन्स में हमारे पास वो सारी चीजें आ रही हैं। डन हो गया, ये हमारा प्रॉपर वर्किंग करा। अगर मैं यहीं पे आकर इसको कर दूँ लोकल होस्ट कॉल 5000 स्लैश करके स्टाइल और सीएसएस है ना, एंटर अगर करते हैं इस चीज को तो देखो हमारी सीएसएस भी सारी की सारी आ रही है। तो हर एक चीज प्रॉपर वर्किंग में है, बट इमेज नहीं आ रही है, इमेज का सेपरेट इशू है, मे बी मेरी वर्जन का इशू है ये, और कोई इशू नहीं है। बट ये चीज आप लोग नोटिस कर लो कि भाई यार हमारा जो है ना Express से काम कितना आसान कर दिया है। वही जो हमने इतना ज़्यादा काम किया था if else if else के थ्रू, वो एक दो लाइन में हमारा काम हो चुका है। ये लाइन और Express डॉट स्टैटिक ये वाला लाइन, हमारा काम वो सारा का सारा हो चुका है। हमने इस पूरे के पूरे फोल्डर को रेंडर कर दिया, लेकिन अगर स्टाइल डॉट सीएसएस उसके बाहर पड़ी होती, और ये मैं बात कर रहा हूँ, अगर ये कंट्रोल एक्स करके मैं इसको बाहर रख देता हूँ स्टाइल डॉट सीएसएस को, और यहाँ पे आके भले ही मैं अपनी इंडेक्स डॉट एचएल के ऊपर आकर भले ही मैं उसको बाहर वाला पाथ दे देता हूँ, लाइक मैं उसको बोल देता हूँ कि आप इसको पर डॉट और स्लैश करके ये कर दो, सही है, लेकिन फिर भी मेरा वर्किंग नहीं करेगा क्योंकि मैंने यहाँ पे उसको बोला सिर्फ पब्लिक फोल्डर के अंदर वाली फाइल को एक्सेस करना है, नहीं जाएगी मेरी सीएसएस अब मेरे पास नहीं आने वाली है। कंट्रोल एक्स करो वापस से इस चीज को, पब्लिक के अंदर वापस आकर इसको पेस्ट करो, इंडेक्स के अंदर जाकर वापस आप लोग स्टाइल और सीएसएस सिंपल कर दोगे। तो ये आप लोगों की प्रॉपर प्योर जेएस ये है, इनिशियल कोड हमारा कुछ ये होगा जिससे हम लोग क्या काम करेंगे, अपनी फाइल्स को सेंड करेंगे आगे जाकर। डन हो गया।
रिजॉल्व की जगह ज्वाइन कर सकते हैं।
रिजॉल्व की जगह ज्वाइन हो सकता है, कोई मसला नहीं होगा आप लोगों को, आप इसकी जगह ज्वाइन भी कर सकते हो।
स्टैटिक की जगह कुछ और हो।
<laughs> नहीं, वो नहीं हो सकता बिकॉज़ स्टैटिक का मतलब ये है कि वो स्टैटिक पाथ को एक्सेस कर रहा है। अब इस चीज को जो है मैं फिलहाल के लिए एंड कर रहा हूँ, कुछ यहाँ पे आके।